हेलो दोस्तों, hr डिपार्टमेंट किसी भी छोटी और बड़ी कंपनी का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, क्योंकि ये अकेला डिपार्टमेंट बहुत सारे कामों के लिए जिम्मेदार होता है, जैसे कि नए लोगों को अपने कंपनी में भर्ती कराना, न्यू एम्प्लॉयज का इंटरव्यू लेना, इंटरव्यू का समय मैनेज करना, इंटरव्यू में पास होने वाले वर्कर्स का फॉर्म फिलअप करना, न्यू एम्प्लॉयज की न्यू फाइल तैयार करना, एम्प्लॉयज का पीएफ मैनेज करना, न्यू एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग देना, एम्प्लॉयज का डेटा कंप्यूटर में सेव करना, सारे एम्प्लॉयज का टाइम पर पेमेंट करना, इनवाइसेस क्रिएट करना और बहुत सारी कामें दोस्तों एक hr डिपार्टमेंट के अंदर आती है। तो दोस्तों अगर आपका भी सपना एक hr manager बनने का है तो दोस्तों आज का मेरा ये Video आपके बहुत ही ज्यादा काम आने वाला है, क्योंकि आज की स्पेशल Video के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूँ कि hr management system क्या होता है, hr manager ka kaam kya hota hai, hr बनने के लिए जो कोर्स करना होता है उसका सिलेबस क्या होता है, hr manager बनने के लिए आपके अंदर कौन-कौन सी स्किल्स होनी चाहिए, ये कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है। और दोस्तों एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि hr का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन-कौन सी कंपनीज में job हासिल करोगे और वहां पर आपको पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। तो चलो इस Video की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं hr management के बारे में फुल डिटेल्स में। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि hr manager kya hota hai और इस व्यक्ति का काम क्या होता है। दोस्तों hr का फुल फॉर्म ह्यूमन रिसोर्स होता है। इसको एचआरएम यानी Human Resource Management के नाम से भी जाना जाता है। ये एक कंपनी का डिपार्टमेंट होता है जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी काफी बड़ी होती है, जैसे कि नए नए एम्प्लॉयज को अपने कंपनी के अंदर भर्ती कराना होता है, उनका सिलेक्शन करना होता है, उनको ट्रेनिंग देनी होती है, उनको मोटिवेट करना होता है, उनका सारा पेमेंट का काम करना होता है और उनको इंश्योरेंस और पीएफ देने का काम भी hr डिपार्टमेंट का होता है। तो दोस्तों ये सब काम hr manager का होता है। hr manager बनना एक बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन में से एक है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि hr बनने के लिए मार्केट में कौन-कौन से कोर्सेस अवेलेबल है और उनका क्या-क्या सिलेबस होता है। दोस्तों hr का कोर्स हर प्रकार का स्टूडेंट कर सकता है, चाहे आर्ट्स का स्टूडेंट हो, कॉमर्स का स्टूडेंट हो या फिर साइंस का स्टूडेंट हो। हर एक कैटेगरी के लिए अलग-अलग कोर्सेज बनाए गए हैं। जैसे कि आर्ट्स के स्टूडेंट्स के लिए बीए इन hr management का कोर्स बनाया गया है, कॉमर्स के स्टूडेंट के लिए बीबीए इन hr management का कोर्स बनाया गया है और साइंस के स्टूडेंट्स के लिए बीएससी इन hr management का कोर्स बनाया गया है। इन सभी कोर्सेज के अंदर आपको organisation behaviour, compensation management, group dynamics, principles of management, stress management, principles of HR management, communication skills and development, labour rules and regulation, HR rights, quantitative techniques and managers, trainings and department, entrepreneurial development, industrial relations, research methodology, organisation development, global human resource management, human resource information system etcetera जैसे बहुत सारे सब्जेक्ट सिखाए जाते हैं।
अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि hr manager बनने के लिए और ज्यादा सैलरी वाली job हासिल करने के लिए आपके अंदर कौन कौन से स्किल्स होने चाहिए। दोस्तों अगर आपको बड़ी कंपनी में hr के पोस्ट पर job हासिल करनी है तो दोस्तों आपके पास स्किल्स होना काफी ज्यादा जरूरी है, जैसे कि high level of confidence, customer facing skills, strong communication skills, English writing and English speaking skills, critical thinking mind, organisation skills, team handling skills, leadership quality, motivational skills. और इन सभी स्किल्स के साथ आपके पास कंप्यूटर नॉलेज भी होना चाहिए। आपको Excel, Win Word, PowerPoint, Outlook, internet इत्यादि को हैंडल करना आना चाहिए और इनको प्रॉपर वे से चलाना भी आना चाहिए। तो दोस्तों ये सारे स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए तो ही दोस्तों आप इंटरव्यू में सिलेक्ट हो जाओगे। तो दोस्तों अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि hr का कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन कौन सा स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकता है। दोस्तों hr का कोर्स करने के लिए आपको ट्वेल्थ पास आउट होना कंपलसरी है। दोस्तों किसी भी स्ट्रीम का स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकता है। इस कोर्स को करने के लिए आपको अपने ट्वेल्थ में मिनिमम 50% मार्क्स लाना कंपलसरी है। जो भी एससी, एसटी और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उन सभी को 5% तक की छूट दी जाती है। और दोस्तों इस कोर्स को करने के लिए आपको कोई अलग से एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। आपका जो भी एडमिशन है वो ट्वेल्थ के बेसिस पर हो जाएगा। तो दोस्तों ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया hr manager बनने के लिए। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि hr बनने के लिए मार्केट में कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल है और उन कोर्सेज की कितने रुपीस की फीस आएगी। दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को पहले ही कहा था कि hr का कोर्स करने के लिए आपको ट्वेल्थ पास आउट होना कंपलसरी है। आप अपने ट्वेल्थ के बाद आपके स्ट्रीम के वाइज कोर्स सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि BA in human resource management, BCom in hr management या फिर बीएससी इन hr management. ये तीन सबसे ज्यादा पॉपुलर कोर्सेस है। इनमें से कोई भी एक कोर्स कंप्लीट करके आप hr की job हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो दोस्तों आप ग्रेजुएशन के बाद PG diploma in hr management या फिर एमबीए इन hr management का कोर्स करके भी अपने लाइफ को अलग मोड़ दे सकते हो। और दोस्तों ये सारे कोर्सेस लगभग थ्री इयर्स के होते हैं। और दोस्तों इन थ्री इयर्स का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप फ्यूचर में मास्टर डिग्री के कोर्सेज भी कंप्लीट कर सकते हो, जिनको कर लेने के बाद आपको hr डिपार्टमेंट में मैनेजर की पोस्ट भी मिल जाएगी। अगर दोस्तों हम लोग इन कोर्सेज की फीस की बात करें तो दोस्तों जो भी डिग्री कोर्सेस है उन कोर्सेज के लिए आपको पर ईयर साठ हजार रुपीस तक की फीस कॉलेज को देनी पड़ सकती है। मतलब फुल कोर्स के लिए आपको लगभग डेढ़ लाख रुपए से लेके तीन लाख रुपीस तक की फीस देनी पड़ सकती है। और वही पीजी डिप्लोमा या फिर एमबीए इन hr management के कोर्स की फीस की बात करें तो दोस्तों इन कोर्सेज को करने के लिए आपको लगभग अस्सी हजार रुपए से लेके एक लाख रुपीस तक की फीस पर ईयर देनी पड़ सकती है।
अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि hr management का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन कौन सी कंपनीज में job हासिल कर सकते हो और वहां पर आपको पर मंथ कितने रुपए की सैलरी मिलेगी। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को कहा था कि अगर आपको बड़ी-बड़ी कंपनी में hr के पोस्ट पर job हासिल करनी है तो दोस्तों उसके लिए आपके पास हाई सैलरी स्किल्स होनी चाहिए। अगर वो स्किल्स आपके पास होती है तो दोस्तों आप Adobe, Accenture, Lenovo, IBM, Pepsi, Facebook, Microsoft, Tata, HP, Maruti, Reliance, Mahindra, Amazon, Infosys etcetera जैसे बहुत ही बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर hr manager के पोस्ट पर job हासिल कर सकते हो। और इन बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर ओनली hr की ही पोस्ट नहीं होती, बल्कि वहां पर production manager, human resource manager, sales manager, business development manager, payroll manager, executive human resource manager, quality control manager, assistant manager, production manager etcetera जैसे बहुत सारी बड़ी-बड़ी पोस्ट अवेलेबल होती है। इनमें से किसी भी एक पोस्ट पर आपको job मिल जाएगी। अगर दोस्तों हम लोग इन पोस्ट पर सैलरी की बात करें तो दोस्तों एज ए फ्रेशर hr को बीस हजार रुपीस की सैलरी दी जाती है, जिससे उसके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आता है तो दोस्तों उसको तीस हजार रुपए से लेके पैंतीस हजार रुपीस की सैलरी दी जाती है। जैसे उसके पास फाइव इयर्स के ऊपर का एक्सपीरियंस आता है तो ही दोस्तों उसको hr manager की पोस्ट मिलती है, जहां पर उसको पैंतालीस हजार रुपए से लेके पचास हजार रुपए तक की सैलरी दी जाती है। और जैसे उसके पास सेवन इयर्स के ऊपर का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों उसको पर मंथ साठ हजार रुपए से लेके सत्तर हजार रुपए तक की सैलरी भी दी जाती है। और अगर दोस्तों आपके पास हाई सैलरी स्किल्स है और आप बड़ी कंपनी में job हासिल कर चुके हो तो दोस्तों वहां पर आपको अस्सी हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक की सैलरी भी hr manager के पोस्ट पर मिल जाती है। अगर दोस्तों आपको ये पता नहीं है कि हाई सैलरी job पाने के लिए आपके पास कौन-कौन से स्किल्स होनी चाहिए तो दोस्तों उसके लिए मैंने एक सेपरेट से Video बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि hr manager के बारे में आपको फुल डिटेल में पता चल गया होगा। इस Video को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।